हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अमारे यूट्यूब चैनल टेटएट अकैटमी में मैं हो सशी कामत्रा है और आज के वीडियो में बात कने वाले हैं सीटेट 2021 का जो नया टॉपिक है उसके बारे में और इससे पहले जो हमें बात किया था जो वीडियो बनाया था वो जो है और वाल विकास की सिध्धांद कर्यों है बेसिक कॉंसेट क्लियर किया था अगर आपको वीडियो नहीं देखा एक आप को सारे वीडियो क्रेंट्फिकेशंस मिल जाएंगे यसा कि मैंने कहा था कि बच्चों के विकास के जो जो इसका पार बन था वह मैं बना चुका हूं सटंब में हैं विकास के सिधन दोगात करेंगे तहुं करद कि कि फोर्वेruckास के सप्राइब करने चेंटों कहा है किना सब्सक्राइब परिवर्दन जोह है खासतर से ऑर मांसिक परिवर्दन यू nerve हो तो कि गर्भा ववस्ता से devoted आपको देखने कली मिलते हैं उसके बादे से है व्यक्तित का विकास होता है यहां पर जो है दोनों चीज़े अलग अलग है खास तोर से जो पेंद्री सी चपात्ता परीक्षः उसमें प्वेपर में जो प्रवादतन तो दोनों में काफी डिफ्रेंसेज यहां पर आपको देखने के रिमिल सकता है तो उसी डिफ्रेंसेज को ध्यान पर अध्यान करेंगे ठीक है तो आई शुरू परते हैं आज का वीडियो जानते हैं कि बाल विकास के सिध्धान्त क्या है और इनको एक निश्यत प्रम में लेके चलेंगे ताकि आपको इसका कॉंसेट काईदे से क्लियर हो जाए इसमें जो सबसे पहला जो विकास का सिध्धान्त है वो बताएगा है कि विकास का एक निश्यत प्रतिरूप होता है विकास का एक निश्यत प्रतिरूप होता है पर्टिकलर पैटर्न और डेवलोपमेंट ठीक है तो विकास का एक निश्चित प्रतिरूप होने का मतलब यह है कि इसमें जो है जो वनसानुक्रम वाले जो विकास तब तो होते हैं उनका जो घुण होता है वो बालकों में जो है आपकी विकास की गति और जो सीमा को एक जसा रखता है कि यानि कि विकास का फर्त प्रतिव होता है वो एक निश्चित फॉर्मिक में होता है तो कहने मतलब यही है कि इसमें विसे शुरुख से दो तरीके विकास देखने के मिलते हैं और पहले अस्त्र को विकास होता है उसमें भास शोर से वंजसामातिकरम के ज manic सकता है तो फिलाल इसमें दो तरिके के विकास होते हैं पहला तो होता है आपका जो है मस्तिक से नीचे की और कर नियम यानी सिर से पैल की तरफ जो नियम है विकास के सिध्धांग का वो इसमें आता है जिसमें बच्चे का जो विकास होता है वो सिर से पैल की तरफ होता है जो पेट और धर जो है आपका जो होता है जो बालक का जो पेट और धर होता है उसमें क्रिया सीलता जो है पहले आती है यानि कि एक केंद्री भाग है जहां से विकास के प्रक्रिया शुरू होती है इसलिए विकास का जो एक निशिव प्रतुरूप होता है इसको दो बाड़ दिय किया किया है पहला है मस्दिक से नीचे हों का नियम ठीक है और पुर्वाती लक्षन आप देखते हैं एक बच्चा किसी वस्तिपू उठाना चाहता है वहाँ पर सब पुरा सरीर जाए हिला कर देता है तो इसी तरीके से जो आपका जो सरीर विकास होता है पहले समान्य वस्ता पुरे सरीर विकास होता है उसके बाद आपके एक 20-20 अंग ज सब्सक्राइब होता है वह समाने से की निरतर होती है इस लिए विकास की गति होती और यह दरभावस्ता से लेकर पर चलती रहती गया उसके वाद में उनसानुटर्म के अधार पर घ्टिकत आंगे विकस क्रांद में विकास के सिधर्ष में पाइजाती है और jan Mendata फ्रें, पहली सो होते हैं कि विकस क्रांब के जो विकस क्रांदा कर्म से उनकर से शित्बुम क्रांद का है तेजी चीजी यह होती है कि जो आपकी जो पर्यावरान या जो वातावरान का प्रभाव होता है यानि कि अगर कोई बालक या सिसु जो है अगर वातावरान से ज्यादा पुभावित है या उसके आसपास का वातावरान गंदा है या उसको जो है पोजन सही से नहीं मिला है पूपोस देखने के लिए मिल सकती है और इसके साथ ही जहाए इसमें लेंगिक विवनेता भी आ जाती है यानि कि बालकों में जो विकास का क्रम होता है उसकी गती कुछ और होती है खासतोर से आप देखेंगे कि बालकों में जो विकास की गती होती है तो बालकों की अपेच्छा तीव तो के लेंग के इसके पॉट्ट ने इसके आपाद राधा है विकास करम का का जो सि उता है कि कई वालक में घरभा वस्ता से लेकर के किस्वरा वस्तार तो विकास होता है वह विप्निस्चित इसमें जो है इसमें जीरो से सुरू किया गया यानी गरभादान से सुरू किया गया है और पांच वर्स तक जो है इसको दिखाया गया है जो क्रमिक विकास का जो सिद्धान थे यानि की बच्चे की एक क्रमिक जो आयू होती है उसमें कौन-कौन से परिवर्टन या कौन-कौन से विकास देखने के लिए तो जीरो वर्स जो है गरवादान का समय होता है तो इसमे हें भी मांद के चलिए जो बच्चयों की दाब्ट Beloca आठ satak की जो अवधी होती है उसको दर्वावस्ता करते हैं गर बबाता गहता है और एक सब्ता को हम लोग करते हैं बुना वस्ता करते हैं और आठ सब्ता की जो विकास की वस्ता होती है उसको जो है गर्भा वस्ता करते हैं दस्वा सब्ता में क्या होता है धर्भा विस्तार हो जाता है 14 सब्ता में बालक निगलना वा छीकना जो है सीख लेता है 16 सब्ता में वा जो है सांस लेने से पुरु की गतियां सीख लेता है 18 सब्ता में वो मुठी बंद करना सीख लेता है 20 सब्ता में गर्दन की सहज क्रियाई करना सीख लेता है 24 सब्था में सारीडिक वर रासायनिक मियंत्रों को पहचारने लगता है 40 सब्था में 0 से 40 यहां 40 से 0 कर दिया गया है तो 40 सब्था में यानि जन्म से पूर्व जो इसके की होती वो आपकी पूरी परलिछी तोने लगती है और फिर 0 से शुरू होता है यहां से मन्थली आप इसको डिवाइड कर लेने तो यह होता है कि घर्भा वस्ता से सहसवा वस्ता के मद्यकाल बताई वहां चैनलीज सकता तरह और सहसवा वस्ता के मद्यकाल से ऊपर जब आप पौंचने लगते हैं तो आपका जो है किसोरा वस्ताइक तरफ बालब बढ़ने लगता है जिसमें अलग तरीके के परिवरता में वितास देखने के लिए मिलते हैं जिसमें चौथे सब्ता में आपको आँखों पर नियंत्रम करना बच्चा सीख जाता है सोलवें सब्ता में सिर का संतल मुणराना सीख जाता है अठाइसमें सब्ता में हातों से पकड़ने की चेश्टा करने लगता है और चालिसमें सब्ता में बैठना या भिषिकना सीखने लगता है और बारह माह में वो खड़ा होने लगता है अठारा माह में चलना सब्तों सब् दो वर्समें जो है आतों के नियंत्रम कर लेता है और तीन वर्स में वाक्य बोहना सुरूर करता है اور चौथे वर्समें संख्या वा आकार का घ्यान उसे होने लगता है और पांचमें स्थामाजिक्ता वह बेड़ना शुड़ना उसको हैरे विशारे का सिधान करते हैं, जो तो में अलग-अलग आयू वर्स में अलग-अलग होता है और इसके questions पूछे जाते हैं इसको ध्यान से आप पढ़ लिजेगा इसमें जीरो से दिखाया जा रहा है बेक्तिकत समाजिक ब्यवार यानि जीरो से लेकरके घरवाजान से लेकरके जीवन परिवार में परिवर्ता नात सब्सक्त्राइन जाते हैं हैं इसलिए जीरो से लेकर और इसे परस्मे पूछे जाते हैं और यहां को हम लोग कहते हैं विकास क्रम का सिध्धान कहते हैं और आई इसके आगे के सिध्धान देखते हैं इसके आगे का जो सिध्धान थे उसमें आता है कि विकास की गती में तीरता और मंदता पाई जाती है विकास की गती में तीरता मंदता का मतलब यह होता है कि कभी विकास की बढकति के टी मी होती है न पड़ाइसे सुरुआक्षी तेज लगती से बढ़ती है अर す以前 को आगे चलेंगे जब अधिलम के पढ़िए वहां पर दिखायाई का कि कड़्ी नहीं रहती है कभी थीमी होती है काफिए दिूannel हो जाती है तो इंको जो है उन्दिवं के पढ़ेंगे लेकिन होता है इसके पर नाम होता है इसमें सबसे बड़ी चीज जो होती है या सबस्वरी विसेष्टा हो होती है जिसमें परिपकता और सीझन कुंपरात होते हैं उसे आपको सीखने में सहयता मिलती है, अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा हो तो आपको यहां पर परकता और सीखने को आप सिखन भी कह सकते हैं और अभ्यास भी कह सकते हैं और अधिगम भी कह सकते हैं यह सब्दों को हम पर बदला जा सकता है और question पूछा जा सकता है कि विकास के सिद्धान्त में मूल जो तत होते हैं दो कौन से होते हैं तो पर्पकता होता है और सीखना होता है थीक है, उसके बार आ जाता है कि वकसानुद्ः밤 में кी अंते क्रिया का सिध्धान्थ है, यह वास्तों में क्या होता है, वकसानुद्ः Ouag whilstah voaksa की अंक्रिया होती है, उसके चलते किसी बालक का वकस होता है विपि यह सारे उसकों Mimi बालक के आपको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा तो जल्दी मिलते हैं अपने नए वीडियो पसाथ में तब तक के लिए धन्यवाद